नमस्कार, आप सभी दर्शकों का CEN NEWS चैनल में स्वागत है। देश की सुरक्षा व्यवस्था हर किसी को इसकी ध्यान देनी चाहिए, लेकिन आरसीएफ पुलिस स्टेशन और शक्ति नगर ट्रैफिक विभाग के मिली भगत से कितना बड़ा पार्किंग पुलिस के आशीर्वाद से पार्किंग चलाया जा रहा है। ये तस्वीर हमारे सामने है, आपको दिखाते हैं कि किस तरह यहाँ की ये तस्वीर है। तीन पार्किंग, दोनों तरफ गाड़ी खड़ी है और आगे लास्ट में आप देख सकते हैं कि लास्ट की जो तस्वीर है, लास्ट में गाड़ी खड़ी है। ठीक इसी तरह ये गाड़ियाँ यहाँ पर पार्किंग होती है और यहाँ से पार्किंग होते होते गडकरी यानी कि विष्णुनगर के बाद गडकरी आता है और गडकरी का जो बीएसटी बस का लास्ट बस स्टॉप है वहाँ तक इस तरह के पार्किंग होती है। लेकिन तीन इस तरह के तीन लाइन जो पार्किंग होती है उसके वजह से ये दोनों तरफ एचपी गैस सिलेंडर का जो बाटला होता है घर में यूज़ करने वाला, ये गाड़ियों में पूरा लोड किया गया और इसी तरह गाड़ी पार्किंग होती है। मेरा एक सवाल है कि अगर बाई चांस यहाँ पर कोई हादसा हो जाता है, एक भी गैस का बाटला फूटता है और यहाँ पर आग लगती है, तो फायर ब्रिगेड के अधिकारी, Mumbai पुलिस के अधिकारी यहाँ पर सुरक्षा के लिए कैसे पहुँचेंगे? क्योंकि पार्किंग माफियाओं के वजह से इस तरह यहाँ पर गाड़ी पार्क किया जाता है और रात के समय यहाँ तो जो बीच का जो रास्ता खुला हुआ है ये भी रास्ता बंद हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर यहाँ यहाँ पर आ, सिलेंडर की जो गाड़ी होती है, ट्रक होती है, ये पूरी तरह रात को खड़ा कर दिया जाएगा। अगर रात में रात में कोई गाड़ी में बाटला ब्लास्ट होता है तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा यहाँ पर दुर्घटना हो सकता है। लेकिन आरसीएफ पुलिस स्टेशन की आंखें बंद है, ट्रैफिक विभाग की आंखें बंद है। हालांकि एचपी गैस का जो प्लांट है ठीक हमारे यहाँ से 100 मीटर के बाजू में ही वो प्लांट है, जहाँ से गाड़ियाँ भरती है, गाड़ी भर के यहाँ वहाँ से गेट से बाहर निकलती है। लेकिन जिस तरह यहाँ पर इलीगल ये पार्किंग किया जा रहा है, कहीं ना कहीं खुदा ना खासा कभी कोई हादसा घट जाए, कोई घटना घट जाए तो इसका जवाबदार कौन होगा। इसलिए आरसीएफ पुलिस स्टेशन और ट्रैफिक विभाग से हमारी रिक्वेस्ट है कि यहाँ पर जिस तरह इलीगल लीगल तरीके से जो पार्किंग किया जा रहा है, इस सुरक्षा व्यवस्था को ध्यान में रखकर इन गाड़ियों को यहाँ से हटाने की कोशिश करें या कहीं और ग्राउंड में या मैदान में वहाँ पे गाड़ियों की पार्किंग करें। कैमरामैन प्रवीण के साथ Raj Pandey, CEN NEWS, Mumbai.